इलन कहते हैं, अगर आप को फाउंडर या सीईओ है तो आपको सभी तरह के काम करने होंगे जो आप नहीं करना चाहेंगे। अगर आप अपना काम नहीं करते हैं तो कंपनी सफल नहीं होगी। एक बात समझ ले कि कोई भी काम छोटा नहीं होता। अपने अंदर निहित स्वार्थ को रखना बेहतर से बेहतर आइडिया को भी बेकार बना सकता है। मस्क की पहचान इंटरनेशनल लेवल पर है और कई टॉपिक्स को छूती हैं। यूनिवर्सिटीज़ और स्कॉलर सोसाइटी द्वारा उन्हें एक आविष्कारक और इन्वेंटर के रूप में सम्मान दिया जाता है। वे बिजनेस की दुनिया में सबसे लोकप्रिय इंसान हैं और रिपोर्टर्स भी उन्हें बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। उनके Awards के सिर्फ एक छोटे से चयन पर चर्चा करने के लिए वहाँ जगह होती है। इस मल्टीटास्किंग दुनिया में सिर्फ एक ही क्षेत्र में एक्सपर्ट होना काफ़ी नहीं है। बैकग्राउंड और एजुकेशन वाले चैप्टर में हमने मस्क के यूनिवर्सिटी के साथ करियर को देखा। हालांकि उन्होंने केवल दो दिनों के बाद स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में अपने डॉक्टरेट को छोड़ दिया, पर आज दूसरे इंस्टीट्यूट टेक्नोलॉजी में उनके योगदान को पहचानने के लिए आगे आते हैं। यूके में यूनिवर्सिटी ऑफ सुरे ने मस्क को एरोस्पेस इंजीनियरिंग में ऑनररी डॉक्टरेट से सम्मानित किया और उनके पास याले यूनिवर्सिटी से इंजीनियरिंग की ऑनररी डॉक्टरेट भी है। उनको तीसरी ऑनररी डॉक्टरेट डिग्री कैलिफोर्निया के पासाडेना में art centre college of design से डिज़ाइन की दी गई थी। स्पेस टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में उनके योगदान को एक्सेप्ट करते हुए मस्क को US National Academy of Science and Aeronautics में सेवा देने के लिए कहा गया था। उन्होंने फाल्कन वन के अपने डिज़ाइन के लिए 2007 और 8 में अमेरिकन इंस्टीट्यूट ऑफ एरोनॉटिक्स से जॉर्ज लो अवार्ड हासिल किया और नेशनल स्पेस सोसाइटी के वन बर्न ट्रॉफी और फेडरेशन एरोनॉटिक इंटरनेशनल के गोल्ड स्पेस मॉडल, ये दोनों उन्होंने इसी आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट से हासिल की है। और 2011 में उन्हें स्पेस कॉमर्शियलाइजेशन में प्रगति के लिए हेनलिन प्राइज मिला, जिसकी कीमत 2.50 लाख डॉलर थी। एकेडमिक Awards की वजह से आपकी रिलायबिलिटी बिजनेस की दुनिया में और भी ज़्यादा हो जाती है। R N D magazine, I N C magazine और फॉर्च्यून सभी ने उन्हें 2007, 8 और 2014 में एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर के रूप में सम्मानित किया है। एस्क्वायर मैगजीन ने तो मस्क को 21वीं सदी के 75 सबसे प्रभावशाली लोगों में से एक के रूप में लिस्टेड किया है और 2011 में वो फोर्ब्स मैगजीन में अमेरिका के 20 सबसे पावरफुल सीईओ जो 40 और उनसे कम की एज के हो उसमें दिखाई दिए। लेकिन जनवरी 2015 में द सिम्पसन्स का एक episode the Musk who fell to earth title से ब्रॉडकास्ट किया गया, जिसमें उनके कुछ आविष्कारों का मजाक भी उड़ाया गया था। स्पेसक्राफ्ट और इलेक्ट्रिक कार जैसे महंगे प्रोडक्ट की बिक्री करते हुए भी पॉपुलर कल्चर के थ्रू आम जनता को अपनी ओर खींचने में कोई बुराई नहीं है। अक्सर एक बड़े बिजनेसमैन के राजनीतिक झुकाव का पता लगाना आसान होता है, खास करके अमेरिका में। लेकिन मस्क के साथ ऐसा नहीं है। उन्होंने खुद को आधा डेमोक्रेट आधा रिपब्लिकन में इस तरह से सामाजिक रूप से उदार और आर्थिक रूप से कंजर्वेटिव के रूप में उल्लेखित किया है। उन्होंने अमेरिका में मेन स्ट्रीम में दोनों राजनीतिक दलों को चुनाव कैंपेन्स में योगदान दिया है।
राजनीति और वास्तव में किसी भी अपनी राजनीतिक स्थिति ब्लैक या व्हाइट नहीं होती। पॉलिटिकल पार्टीज को डोनेशन देना मस्क के लॉबिंग एफर्ट से जुड़ा हुआ है। उनका यह मानना है कि ऐसा करना अपनी कंपनियों के लिए महत्व के मुद्दों पर कड़ी मेहनत करता है। सनलाइट फाउंडेशन की एक रिपोर्ट में यह पाया गया कि अकेले स्पेसएक्स ने यूएस गवर्नमेंट को दोनों पक्षों की पैरवी में चार बिलियन डॉलर खर्च किए हैं और मस्क ने खुद कैंपेन डोनेशन में सात लाख पच्चीस हजार डॉलर कमाए हैं। राजनीतिक समर्थन हासिल करने का उनका अपना अभियान सिस्टमेटिक और सोफिस्टिकेटेड है और यह अनुकूल भी है। स्पेसएक्स के अपने इन हाउस लॉबिस्ट हैं जो वॉशिंगटन में स्थित lobbying group Patton Boggs LLP और दूसरे सिमिलर ग्रुप के साथ भी काम करते हैं। पैरवी करते और डोनेशन देते समय उन कारणों पर फोकस करें जो सबसे ज़्यादा बिजनेस सेंस में आते हैं। हालांकि मस्क की अपनी कंपनियां अपने पास्ट में सरकारी सब्सिडी हासिल करने वाली रही हैं, मस्क ने बाद में इसके खिलाफ बात भी की है। उनका मानना है कि उन कंपनियों पर लगाया गया कार्बन टैक्स जो पर्यावरण के अनुकूल नहीं है, उनके लिए महंगी सब्सिडी की कंपैरिजन में कहीं बेहतर पॉलिसियां भी हैं। एक बात जो संदेह से बिल्कुल परे है वो है मस्क की देशभक्ति। साउथ अफ्रीका में पैदा होने और सिर्फ एक युवा के रूप में अमेरिकी नागरिक बनने के बावजूद मस्क पूरे तरीके से अमेरिकी समर्थक हैं। उन्होंने अपने देश को अनिश्चित रूप से सबसे महान देश जो हमेशा पृथ्वी पर अस्तित्व में रहेगा और किसी भी देश की मिलाई के लिए सबसे बड़ी ताकत अमेरिका है, इस वाक्यों के रूप में डिस्क्राइब किया है। आप उनके साथ सहमत हो या नहीं, लेकिन आपको उनके जज्बे की तारीफ करनी होगी और इस पॉइंट ऑफ व्यू ने निश्चित रूप से यह सुनिश्चित किया है कि वो अमेरिकी राजनेताओं और इन्वेस्टर्स के बीच सबके फेवरेट हैं। अमेरिका के कंजर्वेटिव लोग मस्क की धार्मिक मान्यताओं का अनादर करते हैं। वो एक तर्कवादी इंसान है जो नेचुरल फिलोसॉफी के नियमों के अपनी अंडरस्टैंडिंग पर अपने पर्सनल थॉट्स पर आधार रखते हैं। उनका यह मानना है कि इस बात की काफ़ी संभावना है कि दूसरे ग्रहों पर नॉर्मल जीवन मौजूद है और ऐसा होप भी है कि मौजूदा यूनिवर्स में दूसरे बुद्धिमान जीव भी हैं, लेकिन वो ऐसा भी मानते हैं कि स्टैटिक रूप से शायद इसकी ज़्यादा पॉसिबिलिटी नहीं है। मस्क की चिंता दूसरे ग्रह के जीव नहीं बल्कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से मानवता के लिए जो खतरा है, जिसे उन्होंने मानव जाति के अस्तित्व के लिए सबसे गंभीर खतरा बताया, वो है। वो नेशनल या इंटरनेशनल लेवल पर रेगुलेटर ऑब्जर्वेशन की कमी के बारे में चिंतित हैं और एमआईटी एरोस्ट्रो सेंटेनरी सिम्टम को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा, इसके बारे में टर्मिनेटर जैसी फिल्में भी बनी हैं जिससे आप जानते हैं कि कुछ ऐसा है जो डरावना परिणाम दे सकता है और हमें यह पक्का करने की कोशिश करनी चाहिए कि वो परिणाम अच्छे हों, बुरे नहीं। मस्क कहते हैं कि मैं ये नहीं कहूँगा कि मेरे पास डर की कमी है, वास्तव में मैं चाहता हूँ कि मेरे डर की फीलिंग्स कम हो क्योंकि ये बहुत विचलित करने वाला है जो मेरे नर्वस सिस्टम को इम्पैक्ट करता है। तो यह था मिस्टर इलोन मस्क का Awards एंड Recognition, साथ ही Politics and Beliefs वाला चैप्टर। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे इसी ऑडियो बुक के नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद and keep connecting with us always.